Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र का अंतिम दिन और अंतिम दिन भी भारतीय जनता पार्टी सत्ता पक्ष के ऊपर सवाल खड़े कर रही है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद, हम लोग इनसे जुड़ते हैं। हम लगातार आप लोगों के ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। जो कल विधेयक पास किया गया झारखंड प्रतियोगिता परीक्षा विधेयक दो हज़ार तेईस, उसको लेकर के सवाल खड़े कर रहे हैं, काला बिल बताया गया उसे।
देखिए, इनका हर चीज़ काला ही ये बताते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं। होता कुछ है, होता है क तो बोलते हैं ख, होता है ए तो बोलते हैं जे।
हम्म हम्म
तो ये आ, हर हाल में ये गुमराह करने वाला इनका पॉलिटिक्स, इनके पास कुछ बचा ही नहीं है, कोई मुद्दा बचा ही नहीं है, तो ये तो यही करेंगे। बहुत सारे बिंदुओं पे आ, ये विधेयक पास हुआ है और ये हमारे भविष्य के लिए, हमारे युवाओं के भविष्य के लिए अच्छा है। झारखंड में इस तरह का विधेयक पास होना एक बहुत बड़ी बात है। और अब किसी भी चीज़ को उस पहले भी आप देखिए कितना विवादों में रहता था, जब भी एग्जामिनेशन होता था तो हर बार पेपर लीक और हर बार कई तरह की चीज़ों के वजह से मतलब इसका कुछ हल नहीं निकल पाता था। लेकिन अब एक विधेयक पास हो गया है तो निश्चित रूप से अब कार्रवाई होगी और वैसे वैसे लोग पे कार्रवाई होगी जो ईमानदार, जो मेहनती लोग हैं, वो लोग के जगह में उनका हक मारने के लिए जो आते हैं वैसे वैसे लोगों पे कार्रवाई होगी। तो ये सिंपल सा चीज़ है, ये कोई फरमान नहीं है, क्योंकि उनको वो चीटिंग ही करके आए होंगे अपने, और उन उनके लिए या उनके लोगों के लिए यही रास्ता था शायद सही रास्ता, लेकिन मुझे लगता है कि अब ये रास्ता बंद कर दिया गया है।
राज्यपाल के पास इस विधेयक के पूरी चीज़ों को लेकर के वो पहुंचे थे और एक ज़रूर यहाँ पर कहा उनके ओर से ये ज़रूर ये किया गया है कि विधेयक पे सारी चीज़ें देखे राज्यपाल और कहीं से भी ये सही नहीं है अभ्यर्थियों के लिए।
देखिए, एक संवैधानिक पद है, मैं उसके बारे में नहीं बोलना चाहती हूँ। ये अगर राज्यपाल को उसमें भी अगर कहीं कुछ लगता है, क्योंकि विधेयक तो लौट रही है बिना कोई कारण का, तो कारण बताते उसके बाद लौटाएं तो हम लोग उसका स्वागत करेंगे।
मैम, आप TET पारा शिक्षकों से भी मुलाकात करने गई थी, भले ही उनका धरना खत्म हो गया है लेकिन आप लोगों से वो लगातार मांग कर रहे हैं, समायोजन की मांग कर रहे हैं, पे स्केल बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। आप खुद उनसे मिल करके आई, उनकी स्थिति आपने देखी है।
मैं उनका बात भी उठाई हूँ विधानसभा में और कुछ लोगों को माननीय मुख्यमंत्री जी से मैं मिलवाई हूँ।
हम्म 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 हम्म।
उनकी बात मैं जितना रख सकती थी मैंने जगह पे रखने का काम किया है, अपना फ़र्ज़ निभाया है। और एक विधायक का क्या फ़र्ज़ होता है कि आप विधानसभा से लेकर जहाँ तक भी अपने लोगों की समस्या को रख सके ताकि उसको जल्दी किया जाए। और मुझे आश्वासन भी मिला है कि इन लोगों को एकोमोडेट किया जाएगा।
तो ये थी हमारे साथ विधायक अंबा प्रसाद, जिन्होंने कई मुद्दों पर हमारे साथ चर्चा की, जहां अभ्यर्थियों के परीक्षा को लेकर के जो विधेयक लाया गया उसमें जो चीज़ें हैं उस पर भी चर्चा की और साथ ही साथ TET पारा शिक्षकों की जो मांग है उसे भी उन्होंने सदन के अंदर उठाया है, उसके बारे में भी उन्होंने तमाम बातें हमारे साथ रखी। फिलहाल हमारे साथ इतना ही। सहयोगी विशाल के साथ मैं पूजा, लाइव इंडिया, रांची।